Hello students, welcome to RM ENGLISH CLASSES. RM ENGLISH CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम A Girl With A Basket का दूसरा पार्ट पढ़ते हैं। पहले पार्ट को आप नहीं देखें तो उसको पहले देख लीजिए, तब इसको देखिए ताकि पूरा समझ में आ जाए। प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए। उसमें हम ये बताए थे कि A Girl With A Basket, टोकरी बेचने वाली लड़की, इस पार्ट का नाम है। तो इसके लेखक William C Douglas हैं। वो 1950 में भारत आए थे। तो भारत आए थे तो यहाँ के लोगों से वो हर स्टेशन पर रेलगाड़ी से जब वो यात्रा कर रहे थे पैसेंजर ट्रेन से, तो हर स्टेशन पर रुकते थे और लोगों से बातचीत करते थे ताकि यहाँ के लोगों की वास्तविक भावना को जान सकें। तो एक स्टेशन पर वह आए, लो, लोगों से बातचीत करने का उनका क्रम टूट गया था। तो वहीं से है, चलिए देखते हैं। एट वन स्टेशन, एक स्टेशन पर my routine of talking with the people, मेरा लोगों से बातचीत का क्रम वाज इंटरप्टेड। इंटरप्टेड मतलब बाधित हो गया, डिस्टर्ब हो गया। तो लेखक कह रहे हैं कि मैं हर स्टेशन पर लोगों से बातचीत करता था, लेकिन एक स्टेशन पर मेरे लोगों से बातचीत का क्रम टूट गया, इंटरप्टेड, टूट गया, बाधित हो गया। As soon as I alighted, कह रहे हैं कि ज्यों ही मैं उतरा, एक ग्रुप ऑफ यंग चिल्ड्रन, क्यों लोगों से बातचीत का क्रम बाधित हो गया? कह रहे हैं कि एक ग्रुप ऑफ यंग चिल्ड्रन, छोटे बच्चों का एक समूह ने, यंग माने स्मॉल, छोटे बच्चों के एक समूह ने गैदर्ड अराउंड मी, मुझे चारों ओर से गैदर्ड मतलब मेरे चारों ओर इकट्ठा हो गए, यानी घेर लिए, सराउंडेड, मुझे चारों ओर से घेर लिया या मेरे चारों ओर छोटे बच्चों के एक समूह इकट्ठा हो गया। दे वेयर सेलिंग बास्केट्स, वे टोकरियाँ बेच रहे थे। हैंड वोवन माने हैंडमेड, हाथ से बनी हुई टोकरी थी। रीड बास्केट्स माने रीड की टोकरी थी, रीड मतलब नरकट, नरकट की टोकरी थी। विद सिंपल डिजाइंस, जिसमें साधारण डिजाइनें बनी हुई थी, एंड पैटर्न्स और नमूने, साधारण डिजाइन और नमूने वाली टोकरी थी, मतलब आलेखन थे और नमूने थे। They held the baskets high, वे टोकरी को हाई ऊंचाई पर, हेल्ड मतलब पकड़ कर रखे थे, ऊंचाई पर पकड़े हुए थे। हेल्ड मीन्स होता है रेज्ड, ऊंचा पर, ऊंचाई पर उठाना, यहाँ पकड़ना मतलब उठाना, वे टोकरी को ऊंचाई पर उठाए हुए थे। शाउटिंग वर्ड्स, और अपने हिंदी शब्दों में चिल्ला रहे थे। शाउटिंग वर्ड्स माने shout, crying in Hindi words, Hindi भाषा में चिल्ला रहे थे कि टोकरी ले लो, टोकरी ले लो, यही चिल्ला रहे होंगे, आप समझ सकते हो उतना। I did not know, मैं कल लेखक करेंगे मैं नहीं जान पाया कि वो क्या कह रहे हैं। बट कन्वेइंग, कन्वेइंग मीन्स संदेश देना या संदेश कहना, कहना या संदेश देना, लेकिन संदेश दिया जा रहा था। अनमिस्टेकेबली माने होता है बिना गलती के या स्पष्ट रूप से, क्लियरली, देयर डिजायर स्पष्ट रूप से, लेकिन उनके इन क्रियाकलापों से स्पष्ट रूप से उनकी इच्छा का संदेश दिया जा रहा था मुझे। कहने का मतलब मैं उन वो टोकरी उठा के ऐसे चिल्ला रहे थे, उनकी भाषा नहीं समझ पा रहा था, लेकिन इतना समझ आ रहा था कि वो कहना चाहते हैं कि टोकरी हमारे खरीद लो। चलिए आगे देखते हैं। These were refugee children, तो ये शरणार्थी बच्चे थे। देखिए इंपॉर्टेंट लाइन बहुत चल रही है, एट वन स्टेशन वाला भी इंपॉर्टेंट एक्सप्लेन है, आता है, यहाँ से भी आता है, तो ये सब अब आपको बहुत ध्यान देना है, यहाँ से पूरा पार्ट इंपॉर्टेंट है। These were refugee children, ये शरणार्थी बच्चे थे। When partition, partition माने होता है विभाजन, तो शरणार्थी मतलब जो दूसरे देश से आकर किसी देश में बस गए हों, शरणार्थी हों, उनको शरणार्थी कहते हैं। तो कह रहे हैं कि when partition, जब पार्टीशन माने होता है डिवीजन, विभाजन, between India and Pakistan, Bharat और पाकिस्तान, जब भारत और पाकिस्तान के बीच विभाजन हुआ था, वाज डिक्रीड, डिक्रीड माने होता है घोषित करना, घोषणा करना। जब भारत और पाकिस्तान के बीच विभाजन की घोषणा किया गया था। Hundreds of thousands of people, कहना है कि तब hundreds of thousands of people माने लाखों लोगों ने, हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स माने हजार का सौवा मतलब लाखों, क्लियर। तब लाखों लोगों ने पुल्ड अप माने होता है लेफ्ट, छोड़ देना, देयर रूट्स, रूट्स माने होता है जड़, जड़ का मतलब जहां वो रह रहे हैं अपने, यानी पुराने घर को। पुल्ड अप देयर रूट्स माने होता है लेफ्ट देयर ओल्ड हाउसेज, तब हजार लाखों लोगों ने अपने पुराने घरों को छोड़ दिया था। And change their residences, residence मतलब होता है निवास स्थान, और अपने निवास स्थान को बदल दिए थे। रेजिडेंस मतलब निवास स्थान यानी कि घर, अपने घरों को बदल दिए। न-, अब यहाँ बताया जा रहा है कि कितने लाख, कितने लोग छोड़े थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है। नाइन मिलियन, नाइन मिलियन माने होता है नब्बे लाख, एक मिलियन में दस लाख होते हैं। तो नब्बे लाख लोगों ने कहना है कि लेफ्ट पाकिस्तान, पाकिस्तान को छोड़ दिया था उस समय विभाजन के समय, एंड केम टू इंडिया, और भारत आ गए थे। क्यों आ गए थे? ड्राइवन बाय माने होता फोर्स्ड बाय, फोर्स्ड बाय मजबूर होकर। फियर माने भय of religious fanaticism, religious fanaticism माने होता है धार्मिक कट्टरता, क्लियर। धार्मिक कट्टरता के भय से मजबूर होकर नब्बे लाख लोग जो है पाकिस्तान को छोड़कर भारत आ गए थे। दे वेयर पुअर, यहाँ से इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन है, आता है दे से लेके फेल तक। दे वेयर पुअर पीपल, वे गरीब लोग थे। टू स्टार्ट विथ माने शुरुआत में, जब मतलब यात्रा को अपने शुरू किए थे तो वो गरीब लोग थे। दे वेयर पुअरर, वे और अधिक गरीब हो गए। पुअरर मतलब और अधिक गरीब हो गए। As they began their long trek, जैसे वे अपनी लंबी पैदल यात्रा को शुरू किए। ट्रैक माने होता है पैदल यात्रा, लंबी पैदल यात्रा। जैसे वे अपनी लंबी पैदल यात्रा को शुरू किए तो वो और अधिक गरीब हो गए। फार माने क्योंकि all they could carry, all माने पूरी तरह से दे कुड कैरी जो अपने साथ ले, लेकर चल सके थे। वाज ए बिट फूड, उसमें से थोड़ा सा भोजन था। एंड ए फ्यू बिलोंगिंग्स, और कुछ वस्तुएं थी। बिलोंगिंग्स माने वस्तुएं, थिंग्स, मतलब जो अपने साथ पैदल चलेंगे ज़्यादा वस्तुएं तो ले नहीं सकेंगे, उतना ही लेकर चल पाएंगे जितना पैदल लेकर चल पाएँ अपने, अपने साथ। तो कह रहे हैं कि जब वे चले थे अपनी पैदल यात्रा लंबी शुरू किए थे तो जो कुछ हुआ ले सके थे, थोड़ा सा उसमें से भोजन था और थोड़ी सी अपने आवश्यकता की वस्तुएं थी। सून माने शीघ्र ही they were out of food, शीघ्र ही they were out of food माने होगा देयर फूड फिनिश्ड, शीघ्र ही उनका भोजन समाप्त हो गया। A few days after they started, उनके यात्रा शुरू करने के कुछ ही दिनों बाद दे बिगेन टू फॉल, वे गिरने लगे, ठीक है।
जब वो ए फ्यू डेज मतलब कुछ दिनों के आफ्टर बाद में they start, जब वो यात्रा शुरू किए थे उसके कुछ दिनों के बाद दे बिगेन टू फॉल, वे गिरने लगे। By the way side, way side माने रोड साइड, सड़क के किनारे, वे सड़क के किनारे गिरने लगे। From the weakness of hunger, भूख, भूख की कमजोरी के नाते, यानी कि भूखमरी के कारण, भूखमरी के कारण सड़क पर गिरने लगे, सड़क के किनारे ही। And died where they fell, और वे जहाँ गिरे वहीं पर मर गए, सड़क पर भूख प्यास के नाते गिरे और मर गए, चक्कर आने लगे उनको। तो चलिए आगे देखते हैं। कह रहे हैं कि the children selling baskets were, अब ये प्रश्न आता ये बच्चे कौन थे टोकरी बेचने वाले, तो उसका आंसर देखिए। द चिल्ड्रन सेलिंग बास्केट्स, टोकरी बेचने वाले लड़के were sons and daughters of these refugees, इन्हीं शरणार्थियों के पुत्र और पुत्रियां थे। They are their parents, वे अथवा उनके माता पिता, आर रिलेटिव्स अथवा रिश्तेदार लोग, had gathered in the cities, शहरों में इकट्ठा हो गए थे। वे अथवा उनके माता पिता अथवा रिलेटिव रिश्तेदार या संबंधी लोग, had gathered in the cities माने शहरों में गैदर्ड इकट्ठा हो गए थे, collected. Setting up stalls, setting up stalls माने होता है दुकान लगा करके, स्टॉल्स माने दुकान होता है, इसके स्टॉल से खरीदें दुकान, सेटिंग अप स्टॉल्स मतलब, अ, दुकान लगा करके, स्टार्टिंग शॉप्स। मैन्युफैक्चरिंग माने होता है मेकिंग, बनाना, manufacturing their, uh, simple articles, articles माने थिंग्स, वस्तुएं, साधारण वस्तुएं बना रहे थे, दुकान लगा कर वो क्या कर रहे थे, साधारण वस्तुएं बना रहे थे। और trying to make a living, make a living मतलब जीविका करना, अर्न लिवलीहुड, मेकिंग लिविंग मतलब इन मार्केट्स, बाजार में, और बाजार में जीविका कमाने का प्रयास कर रहे थे। ऑलरेडी ओवर क्राउडेड, जहां पर पहले से ही ओवर क्राउडेड माने भीड़ भाड़ थी। They lived in cloth and grass sheds, वे रहते थे क्लाथ माने कपड़े के, ग्रास माने घास के, सेट्स माने छप्पर, वे कपड़े और घास फूस के छप्परों में रहते थे। That lined the streets, जिसकी गलियों में लाइनें लगी हुई थी। The peasants among these refugees, इन शरणार्थियों में जो पीजेंट्स माने फार्मर, किसान लोग थे, हैड बीन एकस्टम्ड, वे अभ्यस्त थे, टू लिटिल, लिटिल माने थोड़े से, ऑल their life, अपने पूरे जीवन में। तो टू लिटिल, लिटिल मतलब यहाँ लिटिल वर्ब की तरह तरह आया है, तो लिटिल मतलब थोड़े से काम चलाना, जैसे कहते हैं ना थोड़े से ही मैं अपना काम चला लूंगा। Too little all their life, अपने लाइफ, लाइफ मतलब क्या है, बहुवचन है लाइफ का, क्योंकि देर के बाद आया है तो वर्ब की जगह नहीं है वो, नाउन की जगह। तो too little all their life माने अपने पूरे जीवन भर थोड़े से ही काम चलाने के क्या थे वो अभ्यस्त थे। तो ये कहना है कि the peasants among these refugees शरणार्थियों में जो किसान लोग थे, पीजेंट्स माने farmers, had been accustomed to little all their life, वे अपने पूरे जीवन भर थोड़े से ही काम चलाने के अभ्यस्त थे। क्यों थोड़े से ही काम चलाने के अभ्यस्त थे? कहने की फार, क्योंकि the annual income, annual income माने ईयरली इनकम, वार्षिक आमदनी, Of an agricultural family, agricultural माने खेतीहर यानी किसान के परिवार, खेती करने वाले के परिवार यानी किसान के परिवार, फार्मर्स फैमिली। क्योंकि एक कृषक के परिवार की वार्षिक आमदनी डज not exceed, अधिक नहीं होती। एक्सीड माने होता है अधिक होना। ऑन एन एवरेज, एवरेज मतलब औसत, औसत के हिसाब पर। तो कहना कि ये क्योंकि एक कृषक परिवार के वार्षिक आमदनी औसत के हिसाब से देखा जाए तो अधिक नहीं होती है। वन हंड्रेड डॉलर ए ईयर, एक साल में सौ डॉलर से, तो कहने का मतलब एक साल में सौ डॉलर से अधिक नहीं होती है। The average unskilled labourers, average माने औसत के हिसाब से अनस्किल्ड लेबरर माने अकुशल मजदूर, makes thirty cents a day, एक दिन में तीस सेंट कमा लेता है, or less than two dollars a week, अथवा एक हफ्ते में दो डॉलर से कम ही कमाता है। ये कह रहा है कि औसतन देखा जाए तो एक अकुशल मजदूर एक दिन में तीस सेंट अथवा एक हफ्ते में दो डॉलर से कम ही कमाता है। There is one meal a day, one meal मतलब एक टाइम भोजन, ए डे एक दिन में, इनको एक दिन में एक टाइम ही भोजन मिलता है। आयन भोजन में क्या क्या है पाते हैं शरणार्थी लोग, देखते हैं। आयन ओनियन, और भोजन में क्या करते हैं, एक प्याज पाते हैं, ए पीस ऑफ ब्रेड और एक रोटी खाते हैं, a bowl of pulse with milk, और दूध के साथ एक कटोरी दाल, पल्स मीन्स यहाँ दाल होगा, बाउल मीन्स कटोरा, एक कटोरी दाल दूध के साथ और साथ में दूध भी लेते हैं। Perhaps a bit of goat cheese, और शायद में bit of, a bit of माने थोड़ा सा, ए लिटिल, गोट चीज़ माने गोट माने बकरी, चीज़ माने पनीर, बकरी के दूध से बना हुआ पनीर, और शायद में बकरी के दूध से बना हुआ थोड़ा सा पनीर भी खाते हैं। नो टी, इन्हें क्या क्या नहीं मिलता है खाने में उसको देखिए। नो टी, इन्हें चाय नहीं मिलता है। नो काफ़ी, काफ़ी नहीं मिलता है। नो फैट, फैट मतलब मोटा, चिकनाई भी होता है, चिकनाई वाली वस्तु नहीं, मतलब चिकनाई मतलब वसा, फैट माने होता है, वसा मतलब जैसे घी, ये सब, क्लियर। नो फैट, इन्हें वसा युक्त चीज़ें नहीं मिलती है, जैसे, जैसे घी इत्यादि नहीं मिलता है। नो स्वीट, मिठाई नहीं मिलती है। नो मीट, मांस भी नहीं मिलता है, क्योंकि मीट बनाने के लिए इनके पास खर्चा रहेगा, मसाले वगैरह कहाँ से पाएंगे, ये सब। अब फिर देखिए आगे है वन हंड्रेड डॉलर से ईयर, यहाँ से लेके इंपॉर्टेंट लाइन है सीन तक, अक्सर एक्सप्लेनेशन आता है यहाँ से भी। तो वन हंड्रेड डॉलर से ईयर माने एक साल में सौ dollar is not two dollars a week, एक हफ्ते में दो डॉलर भी नहीं पड़ता है। कह रहे हैं कि एक वन हंड्रेड डॉलर ए ईयर, एक साल में सौ dollar is not two dollars a week, हफ्ते में दो डॉलर भी नहीं भी पड़ता है। क्लियर। एट फिर भी इवन that small amount, यहाँ तक कि वह छोटी सी रकम is hard, कठिन है टू अर्न, कमा पाना, बाय सेलिंग बास्केट, टोकरी बेचकर, फिर भी वह छोटी सी रकम भी इनके लिए टोकरी बेचकर कमा पाना क्या है, कठिन है।
टू पीपुल, इन लोगों के लिए, ठीक, फिर भी वह छोटी सी रकम इन लोगों के लिए टोकरी बेचकर कमाना क्या कठिन है। टू पुअर, जो इतना ज़्यादा गरीब हैं, टू बाई देम, कि उन्हें खरीद भी नहीं सकते हैं, कि वहाँ के लोग इन टोकरियों को खरीद भी नहीं सकते हैं, तो कहाँ से कमाएंगे, जब लोग खरीदेंगे तभी कमा पाएंगे। आगे है that no doubt, इसीलिए कि नो डाउट माने इसमें कोई संदेह नहीं है। The reason is the reason, कि यही कारण है these little children, कि ये छोटे से बच्चे descended on me, descended on me माने मुझ पर टूट पड़े, लाइक लोकस्ट माने टिड्डी दल की तरह। यही का कारण है कि ये बच्चे जो है मुझ पर टिड्डी दल की तरह क्या टूट पड़े। क्लियर। I an American, अब ये भी पूछा, पूछा जाता है कि क्यों टूट पड़े। देखिए I an American, लेखक कह रहा है कि मैं एक अमेरिका का निवासी था। Was an was doubtless the most promising market, was doubtless निसंदेह रूप से था, most promising market, promising market माने होता है होपफुल बायर या कस्टमर। क्लियर, आशाजनक खरीदार माने गुड कस्टमर, अच्छा ग्राहक। तो मैं अम-, एक अमेरिकी आदमी निसंदेह रूप से उनके लिए एक अच्छा ग्राहक था। They had seen, जिसे वे कभी देखे थे, क्योंकि वो बच्चे ये सोचे कि ये आदमी बढ़िया है, सूट बूट पहना है, बढ़िया से अमेरिका का है, ये हमारे खरीद सकता है, खरीदने लायक है हैसियत इसकी, इसलिए इनको क्या किए, घेर लिए। तो अब आज की वीडियो में इतना ही, और अब अगले, आगे इसके हम अगला पार्ट बनाएंगे। तो वीडियो पसंद आया होगा, I hope आपको पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिए, और चैनल सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप, आप जो है समय से आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिए ताकि सभी लोग जो है अच्छे से पढ़ सकें, इस लॉकडाउन में सबका भला हो सके। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरी वीडियो पहुँचाइए, हमारा यही उद्देश्य है। और, अ, हम आपके लिए इतना कर रहे हैं तो आप हमारे लिए इतना कर सकते हैं। आप वीडियो को शेयर करिए। Thanks for watching, keep learning, keep supporting. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।